एक गुरु के सानिध्य में आप रहे हैं, आपने सीखा है, अनेकों गुरुओं के साथ समय बिताया है, लेकिन आप कहते हैं कि ऐसे पत्री जी जैसे गुरु कम होते हैं, ना के बराबर ही बोला आपने। तो आपने क्या सीखा है, एक गुरु का क्या इम्पोर्टेंस है ज़िंदगी में?
बहुत सारे गुरु भारत के अंदर है और ऐसे भी गुरु डेफिनेटली छुपे हुए हैं कि जो शिष्यों को इकट्ठा नहीं करते, बहुत ज्ञानी और एनलाइटेंड होंगे। और तो मैं मैं ज़्यादा गुरुओं के कभी संपर्क में आया भी नहीं। कारण क्या होता है, क्योंकि वो मुझे अपील नहीं करते थे, क्योंकि मेरा ये मानना होता है कि जो मुझे अपने भीड़ का हिस्सा बना रहा है, मुझे उस गुरु के साथ तो जुड़ना ही नहीं है। मुझे उस गुरु के साथ जुड़ना है जो मुझे गुरु बना रहा है।
हम्म।
तो इसीलिए पत्री जी का जो सबसे बड़ा देन है वो ये है कि हर आदमी में गुरु है भाई, तुम अपने गुरु को बाहर निकालो ना। जैसे ओशो भी कहते हैं कि भाई तुम अपने गुरु को पहचानो। तो उस तब मैंने ये मैंने करीब करीब तीस पैंतीस साल पहले मैंने एक शेर लिखा कि इशारे पे मत लटक, गुरु एक इशारा है, उंगली करता है, तो इशारे पे मत लटक, स्वयं के गुरु को जान, दूसरों के पंख क्या काम के, अपने पंख पहचान। तो मैंने ये जाना कि गुरु तो इशारा कर गया, अब तुम्हें अपने पंख खोलने, अपने आकाश को खोजना है, क्योंकि उस गुरु ने अपने पंख खोले, अपना आकाश खोजा, तो उसका आकाश तुम्हें क्या काम आने वाला भाई? अगर उसके घर में रोशनी हुई तो तुम्हारे घर में तो नहीं हुई ना। उसने तुम्हें सूचना जरूर दे दी कि देखो जी रोशनी होती है ऐसे। तो आ, उसके तो मतलब ये मैंने देखा कि जो भगवान बुद्ध का जो आ, जो उनका वचन था कि भाई अपदीपो भव, तो हर व्यक्ति को अपनी ज्योत स्वयं जगानी है, अपना गुरु स्वयं बनना है, और किसी कभी किसी के पीछे फॉलोवर मत बनना, क्योंकि फॉलोवर बनने का मतलब है अंधा बनना, भेड़ बनना, बकरी बनना, और आंखें बंद करके किसी के पीछे चलते रहना। तो इसीलिए ये पत्री जी का जो सबसे बड़ा काम है कि जो भी उनके संपर्क में आया, उन्होंने उनको गुरु बनने की प्रेरणा दी, और ये प्रेरणा ओशो से भी मुझे मिली। तो लकीली मुझे बोलते ना, ज़्यादा गुरु की झंझट पड़ी नहीं मुझे, भगवान बुद्ध और हमारे ओशो और हमारे पत्री जी, बस ये तीन मिल गए तो मेरे मुझे लगता है मेरा काम हो गया।